आज कल हमारे बैक में पेन, कुले में पेन, फिर पेन निकलता हुआ नीचे जाता है फिर इसी तरह से किसी को सर्वाइकल पेन इस तरह की काफी समश्याई चली हुई है और खास कर यह वीडियो आज मैं उन महिलाओं के लिए बना रहा हूँ जो जादा देर तक जो है जुक कर के काव करते हैं या आगे की तरफ जुक करके काम करते हैं या एक ही पोज में लगातार बैठे रहते हैं या उन्होंने अपना वेट जाला बढ़ा लिया है तो मैं डोक्टर संदीप अचारिया योग वह प्राकर्तिक चिकित्सक आज आपको ऐसे वह प्राकर्तिक थेरपी पताने जा रहा हूं जिससे आप बिल्कुल 100% जो है बैक पेन से सर्वाइकल पेन से कुले के दर्द से गुठने के दर्द से इन से काफी हद तक चुटका रहा पा सकते हो अब करना कैसे है वो मैं अभी दिखा रहा हूं आपको जिस तरह से यह पेसेंट हमारे पास ही है ले लंबर एरिया आजाता है तो इस तरह से लंबर एरिया में सबसे ज़्यादा जो पेन देखने के लिए मिलता है वो मिलता है L4 L5 S1 के अंदर यहीं से डिस्बल जो जाती है फिर वो पेन धीरे-धीरे दोन्मों पाउं से होता हुआ फिर पाउं में चीटियां सी काटना सुन पना जाना या इस तरह की दिक्कते फिर आगे चल करके आती है और वो कौन से effective points हैं जिनको आप घर पे रह करके किसी की मदद से प्रेस कर सकते हैं या खुद भी हाथों में के अंदर पाउं के अंदर भी यह points होते हैं वो खुद भी अगर आप डबा लेते हो तो आपको काफी relief आ जाएगा, काफी आपको जो है, अराम आने वाणा है इस से तो यह देख लीजिए, इसको हमने दोनों अंगुटिए और दोनों साइड इस तरह से लगाने हैं तो इससे points के उपर जैसे points पर pressure पड़ता है तो pumping होती है जो भी block ही जोते है नसे दबी ही होती है तो वो खुलनी सुरू हो जाती है निकलनी सुरू हो जाती है साथ में फिर हमने क्या करना है बाई बादी की चीजियों का भी प्रेज रखना जैसे राजमा है छोले है चावल है मतर है जो बहुत ज्यादा बाई बादी की चीजिये हैं उनको हम बंद करेंगे और इस तरह से अपने एक बार या दो बार यह तीन तीन उंगल छोड़ करके points जो है हमने ऐसे प्रेस करने हैं अच्छी तरह से जब आप इनको अच्छी तरह से प्रेस करोगे तो आपको कुले से प्रेस करेंगे इसमें को हम यहां पे यहां पर करेंगे इस तरह से गुलाई के अंदर थोड़ा हाँ, यहाँ पे दबाव देना है, जितना पेसेंट सेहन कर सकता है, उतना ही हम इससे कोहनी से दबाव डालेंगे इसके उपर बहुत ज़्यादा दबाव नहीं डालना है, तो इस तरह से ही पॉइंट सोते हैं, तो इनको आप उहनी से कुले पे अटेच किया और ऐसे प्रेस करेंगे अच्छी तरह से, तो यह हमने जब प्रेस किया, फिर उसके बाद एक पॉइंट सोता है, देखिए, बहुत ही इफेक् आप देख लीजिए, अच्छी तरह से, यह, यह आपका हमारा, यह इस तरह से टकना है, और टकने के और इसके बीच में, यह सब से पॉइंट होता है, साइटिका का, अगर किसी को भी साइटिका का दर्द है, थोड़ा सा ऐसे प्रेस करते ही, तुरंट चीख निकलती है, प यहाँ पे एक पॉइंट होता है, इसका इस पॉइंट को ऐसे प्रेस करेंगे, इसी तरह से पांच पांच उगल चोड़ करके, आप उपर तक जा सकते हो, तो आप देखोगे, काफी हद तक जो है, आपको जो है, साइटिका के दर्द से, बैक पेन से जो चुटकारा मिल सकत है, और थोड़ा बहुत एक्सेसाइज करो, अपने पोज को ठीक रखो, तो आप जो है, इन गंबीर से गंबीर बिमारियों से चुटकारा पा सकते हो, जी.